हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फेस के बारे में। इस फेस की जो स्किन है उसके बारे में आज हम बात करेंगे, क्योंकि देखा जाए बहुत सी प्रॉब्लम्स होती हैं फेस में, जैसे कि pimples, acne, scars, dark circle जैसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो ये जो प्रॉब्लम्स हैं इनके पीछे जो मेन कारण होता है वो है बाहर का खाना पीना, ज़्यादा ऑयली फूड खाना, तला हुआ खाना, ये सभी जो चीज़ें हैं ये आपके फेस को ज़्यादा इफ़ेक्ट करती हैं। तो आज मैं कुछ ऐसे, कुछ ऐसी हैबिट्स बताऊंगी जिनको आप अपना के अपने फेस को एकदम से क्लियर बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों, आप मेरा ये वीडियो ध्यान से देखिएगा। नंबर वन पे हम बात करेंगे अवॉइड pimples के बारे में। देखिए दोस्तों, कई बार क्या होता है, अगर फेस में किसी के अगर एक पिंपल भी निकल आए या फिर दो हों, कितने भी हों, तो कई लोगों की आदत होती है अपने हाथों से उन, उन pimples को फोड़ने की कोशिश करते हैं, जो कि बहुत ही गलत है। तो आप प्लीज़ अवॉइड कीजिए pimples को फोड़, फोड़ने से, बिल्कुल ही आप इसको बंद कीजिए। तो नंबर दो पे है, अपने फेस को डेली वॉश करें, दिन में दो बार ज़रूर वॉश करें और रात को वॉश करने के बाद मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाएं। नंबर तीन पे है, सात से आठ घंटे आपने सोना ही सोना है, भरपूर नींद लेनी है अपनी स्किन को हेल्दी बनाने के लिए। नंबर चार पे टेंशन को बिल्कुल अवॉइड कर दें, कोई स्ट्रेस ना लें, क्योंकि ये जो स्ट्रेस और टेंशन होता है इसका सीधा इफेक्ट आपके फेस पर आता है। तो प्लीज़ अपने फेस को ग्लोइंग बनाने के लिए स्ट्रेस का दबाव बिल्कुल ना पड़ने दें अपने दिमाग पर भी और फेस पे भी। और नंबर, नंबर पाँच पे है नो टचिंग फेस। आपने अपने फेस को बिल्कुल भी टच नहीं करना है। बहुत से लोगों की आदत होती है फेस को बार बार टच करना। मैं आपको एक सीधा सा एग्जांपल दूंगी। जैसे हम खाना खाने से पहले हैंड वॉश करते हैं तो ये जो हमारा फेस होता है, तो ये जो फेस होता है इसकी स्किन काफ़ी सॉफ्ट होती है और हमारे हाथों पर जर्म्स लगे होते हैं, धूल मिट्टी लगी होती है। तो अगर हम आप अपने फेस को सीधे टच करेंगे तो आपके फेस पे ये डायरेक्ट ये जो जर्म्स होते हैं आपके फेस पर लग जाते हैं और जिसकी वजह से आपके फेस पे इन्फेक्शन, पिंपल जैसी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। उसके बाद बात करते हैं, वीक में आपने दो बार स्क्रब करना है अपने फेस को, इसके साथ आपकी डेड स्किन निकल जाती है, तो ये बहुत ज़रूरी है करना। उसके बाद जो हमारा लास्ट टिप है वो है तीन से चार लीटर पानी पीना डेली। आपने पानी ज़रूर पीना है, ज़्यादा पीना है, वो आपके फेस के लिए बहुत ही अच्छा है। तो दोस्तों ये थे कुछ सिंपल से टिप्स हैं, अगर आप इनको फॉलो करेंगे तो ज़रूर आपकी जो स्किन है उसमें काफ़ी बदलाव आएगा और आपकी जो स्किन है वो क्लियर रहेगी, हमेशा साफ़ रहेगी और हेल्दी रहेगी। I hope कि दोस्तों मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और प्लीज़ अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।